हाय फ्रेंड्स, मैं हूं नीतू और आपका स्वागत है मेरे चैनल पे। फ्रेंड्स, आज हम 6kali की पेटीकोट बनाएंगे। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ जो तरीका शेयर कर रही हूँ उससे आप किसी भी साइज की, किसी भी लेंथ की पेटीकोट बहुत ही आसान तरीके से बना सकेंगे। इसके लिए ना हमने 2 मीटर कपड़ा ले रखा है, ये कॉटन का है, पेटीकोट के लिए जो कपड़ा आता है वही है। तो सबसे पहले हम अपने कपड़े को अच्छे से अरेंज कर लेंगे। ये देखिए, लंबाई और चौड़ाई अच्छे से मिक्स कर मतलब मैच कर लेंगे। और ये डबल फोल्डेड कपड़ा है, ये लंबाई में भी 2 बार फोल्ड है और चौड़ाई में भी 2 बार फोल्ड है। और देखिए, पेटीकोट के लिए ना हमें सबसे पहले कमर की पट्टी निकालनी होती है, जो कि हम 5 इंच लेते हैं। तो कमर की पट्टी जो होती है ना वो 2 इंच की होती है और वो डबल में होती है, तो 2 दूना 4, एक 5 इंच। और ये देखिए, हमारी पेटीकोट की जो चौड़ाई होती है ना कपड़े की, वो डबल में फोल्डेड है तो 17 इंच है, यानी लंबाई अगर हम खोल दें तो ये 34 इंच होगी। अगर आपकी कमर 34 इंच है या उससे कम है तो आप सिंपली एक बार 5 इंच की पट्टी ऊपर से कट कर सकते हैं। लेकिन अगर आपकी कमर 34 से ज़्यादा है तो हमें 2 पट्टियाँ ऊपर से कट करनी होंगी। तो हमारी हाइट जो होती है, लेंथ मतलब इस पेटीकोट की, वो कम हो जाती है। अगर आप थोड़ी हेल्दी हैं और आपकी हाइट भी कम है तो आप इजीली ऊपर से 2 पट्टियाँ कट कर सकती हैं। लेकिन मेरी यहाँ जो कमर की साइज़ है 38 इंच है और मेरी लेंथ 35 इंच है। तो फ्रेंड्स ये देखिए, अगर मैं ऊपर से मतलब 34 मुझे कमर चाहिए और उसमें 4 इंच की मैं लूजिंग रखूँगी यानी 42 इंच, तो ऊपर से अगर मैं ऐसे लेती हूँ तो ये मतलब नहीं हो पाएगा, तो मुझे डबल पट्टियाँ कट करनी पड़ेंगी, जिससे कि मेरी जो लेंथ है पेटीकोट की वो कम हो जाएगी। देखिए, मैं ऊपर से 10 इंच कमर के लिए ले रही हूँ क्योंकि डबल पट्टियाँ लगेंगी। तो उसके बाद जो मेरी लेंथ हो रही है ना, ये 34 इंच ही हो रही है। तो हमें तो 35 इंच लेंथ चाहिए और फिर नीचे से मोड़ने के लिए भी 2 इंच एक्स्ट्रा चाहिए। तो मैं इधर लंबाई से कटिंग करूँगी। कमर की पट्टी मैं लंबाई की तरफ से निकालूंगी, जो 2 मीटर की लंबाई है हमारी पेटीकोट की। अगर आप भी मेरी तरह थोड़ी हेल्दी हैं और लंबी हैं तो आप भी कमर की पट्टी जो है ना वो लंबाई से निकालिए, जिससे कि आपको इजीली लेंथ मिल जाएगी, वरना आपकी लेंथ अगर आप चौड़ाई की तरफ से निकालेंगे तो वो छोटी हो जाएगी। तो ये देखिए, मैं लंबाई की तरफ से ऐसे 5 इंच पे निशान लगा रही हूँ और सिंगल कपड़ा ले रही हूँ, क्योंकि ना इसकी लेंथ ऑलरेडी 2 मीटर है, तो हमारा इजीली कमर की पट्टी इधर से निकल जाएगा। और कुछ ऐसे ही निशान लगा के इन पे हम कटिंग कर लेंगे। फ्रेंड्स, मैं जो ये तरीका आपको बता रही हूँ वो बहुत ही आसान तरीका है, जिससे आप किसी भी साइज़ की पेटीकोट बहुत ही आसानी से कट कर सकती हैं। आप ये नाप कमर की चाहे तो खुद से मतलब लेंथ ले लें, या फिर आप किसी अपने पुराने पेटीकोट से लंबाई और कमर ले लें, क्योंकि हमें पेटीकोट में बस कमर और लंबाई ही चाहिए होती है। और ये देखिए, बस ऐसे कुछ निशान लगा लें और उस निशान पे कैंची से कट कर लें।
और ये देखिए हमें कमर की पट्टी मिल चुकी है पाँच इंच चौड़ी। और ये देखिए हमें कमर चाहिए थर्टी एट इंच, हम चार इंच की लूजी रखेंगे यानी फोर्टी टू इंच और ये डबल में कपड़ा है तो मैं यहाँ फोर्टी टू यानी बयालीस इंच का हाफ इक्कीस इंच ले रही हूँ और हाफ इंच एक्स्ट्रा ले लूँगी। और जो हमारे ये कपड़ा बच गया उससे हम हमारा नारा या डोरी जो बोलते हैं पेटीकोट का वो निकाल लेंगे। तो फ्रेंड्स अब हम हमारी कलियों की कटिंग करेंगे। उसके लिए जो इधर हमारा कपड़ा एक्स्ट्रा बचा है उसे हम ऐसे डबल में फॉल्ड करेंगे जैसे पहले फॉल्ड किया हुआ था, बस उसे अच्छे से इक्वली मिला लेंगे और फिर फिर से उसे डबल में फॉल्ड करेंगे, यानी लंबाई और चौड़ाई दोनों को हाफ हाफ कर लेंगे। ये देखिए यहाँ हमें चार तह मिल चुकी है कपड़े की और ये देखिए ये मेरी तरफ से ओपन है और ये आपकी तरफ से क्लोज़ है और नीचे की तरफ भी ओपन है और ऊपर की तरफ ये क्लोज़ है। तो ये देखिए अब हम ना ये ऊपरी हिस्सा है, ऊपर की तरफ से क्लोज़ है, तो हम एक इंच पे निशान लगाएंगे कुछ ऐसे। ये एक इंच का निशान मैं आपको बताऊंगी बाद में कि हम क्यों ले रहे हैं। और फिर ना हमारी लेंथ है थर्टी फाइव इंच, तो दो इंच हमारी कमर में पट्टी में जाएगी, मतलब जा चुकी है, तो हमें यहाँ थर्टी थ्री इंच पे निशान लगाना है। साथ ही हम जो कपड़े को नीचे मोड़ेंगे उसके लिए भी हम दो इंच एक्स्ट्रा लेंगे, यानी thirty five inch. Thirty five inch पे हम फाइनल निशान लगा के कट कर लेंगे। तो ये देखिए हमें पेटीकोट की लंबाई भी मिल चुकी है, हमारी कमर पट्टी भी निकल चुकी है। अब हमें कलियों की कटिंग करनी है। तो अब ये जो कपड़ा है ना, हम मतलब हमारी कमर थी फोर्टी टू इंच हो गई थी चार इंच की लूजिंग के बाद। अब हमारी चार कली क्लोज तरफ से निकलेगी और ये खुला हिस्सा है, इधर से हमारी चार कलियां निकलेंगी और बंद तरफ से दो कलियां निकलेंगी। तो इसके लिए ना हमारी कमर थी फोर्टी टू इंच हो गई थी, तो हम उसका हाफ करेंगे, एक तरफ से इक्कीस इंच निकलेगी और दूसरी तरफ से इक्कीस इंच, और इक्कीस का हमें वन फोर्थ करना है तो सवा पाँच इंच होता है, यानी फाइव एंड थोड़ा वन फोर्थ इंच। तो हम उसमें ये देखिए कुछ ऐसे निशान लगाएंगे। मैं सवा पाँच इंच पे ऐसे निशान लगा रही हूँ और ना हाफ इंच की हम लूजिंग रखेंगे जो सिलाई में हमारा जाएगा। तो मैं यहाँ पौने छः इंच यानी छः इंच से थोड़े कम पे निशान लगा रही हूँ। और सेम ऐसे ही हम दूसरी तरफ से भी सवा पाँच इंच पे एक निशान लगाएंगे और फिर हाफ इंच उसमें सिलाई के लिए रखेंगे, यानी पौने छः इंच। और फिर इन दोनों निशान को हमें मिलाना है, तो इसके लिए आप स्केल की हेल्प भी ले सकती हैं या फिर ये देखिए अगर आप स्केल लेती हैं ना तो आप मतलब स्केल लंबी नहीं है तो आपका लाइन टेढ़ा मेढ़ा जा सकता है। इसका सीधा तरीका है कि आप ऐसे दोनों निशान को उंगलियों से ऐसे पकड़ें और ऐसे कपड़े को पलट लें। और फिर ये जो हमें सीधी लाइन मिल रही है अच्छे से आप नाखून से या अच्छे से फिंगर से उसे दबा दें ताकि अच्छे से निशान पड़ जाए कुछ ऐसे। और फिर ये जो हमें निशान दिख रही है उस पर हम कटिंग कर लेंगे।
ये देखिए हमें हमारे मतलब कपड़े की कटिंग हो चुकी है। अब जो इसका क्लोज वाला हिस्सा है ना, हम उसे ओपन कर देंगे। अब देखिए हम इसे मतलब इक्वल साइड कर लें, कमर को कमर की तरफ कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी ये जो कली है, एक कली, दो कली, तीन कली और चार कली, चार छोटी कलियां मिल चुकी हैं। और दूसरे वाली साइड से एक कली, ये बड़ी वाली कली है, और दो कली, यानी छः कली। टोटल हमारी छः कली की पेटीकोट का कटिंग हो गया है। अब हमें इसे इक्वल करना है। तो ऊपर हमने जो एक इंच एक्स्ट्रा रखी थी ना, ये देखिए, ये हम इसे कुछ ऐसे फोल्ड करेंगे। पहले आप अच्छे से इसे कपड़े को एडजस्ट कर लें और फिर ये देखिए इसे हम ऐसे हाफ कर लेंगे। ये देखिए हमारी जो लेंथ है नीचे से इक्वल नहीं है, ये थोड़ा सा नीचे वाला हिस्सा बढ़ गया है, तो हम इसे कैंची से कट कर लेंगे। फ्रेंड्स ये कटिंग बहुत ही ज़रूरी है। अगर आप ये कटिंग नहीं करते हैं ना, तो जब आप सिलाई करेंगे तो वो कपड़ा बढ़ जाता है, एक तरफ का कपड़ा, क्योंकि ये तिरछी तिरछा कपड़ा कटा है। और ऊपर की तरफ भी हमने एक इंच एक्स्ट्रा रखी थी, याद है, तो हम ऊपर की तरफ से हाफ इंच एक्स्ट्रा कट कर लेंगे और हाफ इंच हमारी सिलाई में चली जाएगी, तो हमारा ऊपरी हिस्सा भी इक्वल हो जाएगा। तो हमेशा आप ध्यान रखें कि दोनों ही तरफ से कपड़ों को ऐसे हाफ में करके कट कर लें, इक्वल कर लें। और कुछ ऐसे ही दूसरे हिस्से को भी हम ऐसे फोल्ड करके इक्वल कर लेंगे, जिससे कि जब आप सिलाई करेंगे ना इन कलियों की, तो बिल्कुल भी आपका कपड़ा नहीं बढ़ेगा और आप इजीली इसे सिल पाएंगे। ये देखिए हमारे दोनों दोनों मतलब छः कलियाँ इक्वल साइज़ की हो चुकी है। I hope कि फ्रेंड्स मैंने जो आपको तरीका बताया है उससे आप इजीली समझ पाए होंगे कि इसकी कटिंग हमें कैसे करनी है। और ये देखिए हमारी कमर की पट्टी है जो हमने कट की थी। और ये देखिए ये हमारा एक्स्ट्रा वाला कपड़ा है जिसे हम हमारी डोरी या नारा जो बोलते हैं वो कर लेंगे। तो ये पाँच इंच का ये भी कपड़ा है, तो हम इसे वन थर्ड में फोल्ड कर लेंगे ऐसे। लगभग डेढ़ इंच हमें डोरी के लिए चौड़ाई चाहिए होती है। ये देखिए तो ये डेढ़ इंच से थोड़ी सी ज़्यादा है, तो हम इसे वन थर्ड करके अच्छे से निशान लगा के कट कर लेंगे, जिससे हमें लंबी सी डोरी बन जाए, मिल जाएगी। अब ये देखिए हम इसे ऐसे जोड़ लेंगे सिंपली। और फिर डोरी बनाने के लिए हम कपड़े को थोड़ा सा इस साइड से फोल्ड करेंगे और फिर दूसरी साइड से भी थोड़ा सा फोल्ड करेंगे और फिर इन दोनों फोल्डेड साइड को ऐसे फोल्ड कर लेंगे, यानी ये कपड़ा हमारा वन फोर्थ हो जाएगा और फिर बीच में सिलाई कर लेंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स हमारी यहाँ पेटीकोट की कटिंग हो चुकी है। ये देखिए एक कली, दो कली, तीन कली, चार कली, ये चार छोटी कलियां हैं और ये पांचवी कली जो बड़ी कली है और ये छठी कली। हमारी यहाँ सारी कलियाँ कट चुकी हैं और हमने कमर की पट्टी निकाल ली है और जो वो नारे या फिर डोरी बोलते हैं उसके लिए भी हमने कपड़ा निकाल लिया है। फ्रेंड्स, मैंने सिलाई की वीडियो दूसरी बनाई है क्योंकि ये वीडियो ऑलरेडी काफ़ी लंबी हो गई थी। आई होप कि मैंने जो आपको तरीका बताया है उससे आप बहुत ही इजी तरीके से किसी भी साइज़ की पेटीकोट को इजीली छः कली वाला पेटीकोट कट कर सकते हैं। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लीजिए। मेरी दूसरी वीडियो में मैं आपको उसकी सिलाई बताऊंगी। तो मिलते हैं फ्रेंड्स मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।